हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो आज मैं आपको चार धाम की श्रृंखला में उत्तराखंड की पहाड़ों की गोद में स्थित चार धाम में से एक धाम badrinath के बारे में बताऊंगी। video लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। लेकिन उससे पहले मेरे चैनल पेज पर जाकर बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरीज के बारे में आप लोगों को पता चलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। badrinath नर और नारायण पर्वत के बीच में स्थित है। कहा जाता है कि जिस दिन नर और नारायण पर्वत आपस में मिल जाएंगे, उस दिन badrinath का अस्तित्व खत्म हो जाएगा और भविष्य में भविष्य बद्री नाम के एक नए तीर्थ का उद्गम होगा। तो चलिए जानते हैं कि नर और नारायण नाम के पर्वत वहाँ पे कैसे बने। भगवान ब्रह्मा के पुत्र धर्म की पत्नी रुचि के माध्यम से भगवान श्री विष्णु ने नर और नारायण नाम के दो ऋषियों के रूप में जन्म लिया और खूब वर्षों तक वहाँ पे तपस्या की। तब से वहाँ पे नर और नारायण नाम के दो पर्वत बन गए। badrinath की खोज आठवीं शताब्दी में आदि शंकराचार्य जी ने की थी। संत आदि शंकराचार्य जी को भगवान विष्णु की मूर्ति नारद कुंड से मिली थी, जो कि वहीं पर स्थित है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताऊं कि नारायण ने शिव जी को और पार्वती जी को कैसे छला और कैसे शिव जी वहां से केदारनाथ में जा बसे। तो ये बात है सतयुग की। अब आप लोग नारद जी को तो जानते ही हैं। एक बार नारद जी विष्णु जी के पास गए और बोले, आप मानवता के लिए खराब मिसाल हैं। आप हर समय शेषनाग के ऊपर लेटे रहते हैं। आपकी पत्नी लक्ष्मी हमेशा आपकी सेवा करती रहती हैं और आपको लाड करती रहती हैं। इस ग्रह के अन्य प्राणियों के लिए आप अच्छी मिसाल नहीं बन पा रहे हैं। आपको सृष्टि के सभी जीवों के लिए कुछ अर्थपूर्ण कार्य करना चाहिए। इस आलोचना से बचने के लिए और अपने उत्थान के लिए विष्णु तप और साधना करने के लिए सही स्थान की तलाश में हिमालय तक आए। वहां उन्हें मिला badrinath, एक अच्छा सा छोटा सा घर जहाँ सब कुछ वैसा ही था जैसा उन्होंने सोचा था। साधना के लिए सबसे आदर्श जगह उन्हें वही लगी। फिर उन्हें एक घर दिखा। वह उस घर के अंदर गए। घुसते उन्हें पता चल गया कि यह तो शिवजी का निवास है और वह तो बड़े खतरनाक व्यक्ति है। अगर उन्हें गुस्सा आ गया तो एक मिनट में सब खत्म कर सकते हैं। ऐसे में नारायण ने खुद को एक छोटे से बच्चे के रूप में बदल लिया और घर के सामने बैठ गए। उस वक्त शिव और पार्वती बाहर कहीं टहलने गए थे। जब वे घर वापस लौटे तो उन्होंने देखा कि एक छोटा सा बच्चा जोर जोर से रो रहा है। बच्चे को जोर जोर से रोते देख पार्वती माता के अंदर मातृत्व जाग उठा और वह जाकर उस बच्चे को उठाना चाहती थी। शिव ने पार्वती को रोकते हुए कहा, इस बच्चे को मत छूना। पार्वती ने कहा, कितने क्रूर हैं आप, कैसी नासमझी की बात कर रहे हैं। शिव बोले, ये कोई बच्चा नहीं है, ये खुद ही हमारे दरवाजे के बाहर कैसे आ गया, आसपास कोई भी नहीं है। पार्वती ने कहा, आप कुछ भी कहें, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे अंदर की माँ बच्चे को इस तरह रोते नहीं देख सकती। और ये कहकर वह बच्चे को घर के अंदर ले गई। बच्चा पार्वती की गोद में आराम से था और शिव की तरफ बहुत ही खुश होकर देख रहा था। शिव इसका नतीजा जानते ही थे, लेकिन वह करे तो क्या करे, इसलिए उन्होंने कहा, ठीक है, चलो देखते हैं क्या होगा। पार्वती ने बच्चे को खिला पिलाकर चुप किया और वहीं घर पर छोड़कर खुद शिव जी के साथ पास ही के गर्म पानी के कुंड में स्नान के लिए चली गई। लौट कर आए तो देखा कि अंदर से घर बंद था। पार्वती हैरान थी, आखिर दरवाजा किसने बंद किया। शिव बोले, मैंने कहा था ना इस बच्चे को मत उठाना, तुम बच्चे को घर के अंदर लाई और तब उसने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया है। पार्वती ने कहा, अब हम क्या करें। शिव जी के पास दो विकल्प थे, एक जो भी उनके सामने उसे जलाकर भस्म कर दे और दूसरा वे वहां से चले जाए और कोई और रास्ता ढूंढ ले। उन्होंने कहा चलो कहीं और चलते हैं, क्योंकि तुम्हारा प्यारा बच्चा है, इसलिए मैं इसे छू भी नहीं सकता। इस तरह शिव अपना ही घर गंवा बैठे और शिव पार्वती एक तरह से अवैध प्रवासी बन गए। वह रहने के लिए भटकते हुए सही जगह ढूंढने लगे और आखिरकार केदारनाथ में जाकर बस गए। तो दोस्तों, इस प्रकार आपको पता चलेगा कि शिव जी केदारनाथ कैसे बसे। शिव जी के वहां से जाने के बाद विष्णु भगवान ने वहीं पर तपस्या करी। वहां पर बहुत हिमपात होने लगा। ये देखकर लक्ष्मी जी बहुत दुखी हुई तो उन्होंने वहां पर बद्री यानी कि एक बेर के पेड़ का रूप ले लिया और फिर सारा हिमपात उस बेर के पेड़ पर गिरने लगा। उसी स्थान को आज हम badrinath के नाम से जानते हैं। दोस्तों, badrinath के पास व्यास पोथी है। कहा जाता है कि व्यास पोथी वही जगह है जहाँ पर महाभारत की रचना हुई है। उसी रास्ते से पांडव स्वर्ग गए थे और वहाँ पर वो जगह भी है जहाँ पर द्रौपदी ने अपने प्राण त्यागे थे। भारत का आखिरी गांव माना विलेज भी यहीं पर पड़ता है। दोस्तों, यहाँ पर नारायण जी के चरण भी रखे हुए हैं, जिसको चरण पादुका कहते हैं। दोस्तों, यहाँ पे brhama kapaal नाम की भी एक जगह है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान ब्रह्मा स्वयं इस स्थान पर मौजूद हैं और यदि कोई अपने मृत परिवार के सदस्यों की दिवंगत आत्माओं के अनुष्ठान और श्राद्ध कर्म करता है तो उन्हें एक के बाद एक जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्ति मिल जाती है। तो चलिए जानते हैं कि brhama kapaal की क्या कहानी है। brhama kapaal वही जगह है जहाँ पर पांडवों ने अपने पितरों का श्राद्ध किया था और ये आखिरी पिंडदान स्थान माना जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि ब्रह्मा जी के पांच सर थे, उनमें से एक सर कटकर यहाँ पर गिरा, तब से इस जगह का नाम brhama kapaal पड़ गया। तो दोस्तों, badrinath के पास tapt kund भी है। उस कुंड में हमेशा गर्म पानी रहता है। मान्यता यह है कि इस कुंड में साक्षात सूर्यदेव विराजते हैं। वहाँ के पुरोहित बताते हैं कि भगवान सूर्यदेव को भक्षा भक्षी की हत्या का पाप लगा था। तब भगवान नारायण के कहने पर सूर्यदेव badrinath आए और तप किया। तब से सूर्यदेव को भगवान ने जल रूप में विचलित किया, जिसमें स्नान कर लोगों को अपनी शरीर संबंधी सभी समस्याओं से मुक्ति मिल जाती है और भगवान के दर्शन कर तो सब पापों से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी video कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।